हलो दोस्तों मेरा नाम बुपंद्र पटेलेंगर और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल LCS मैं उम्मिद करता हूँ कि आप सेफ होगे आपके परिवार वाले भी सेफ होगे जो अब ही पैंडेमिक चल रहा है तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि मास्क जरूरी पहने और घर से बाहर मत निकले जरूरी काम हो तो ही निकले तो आज का हमारा टॉपिक है कि All About The Intensive तो एक नया सर्कुलर आया है कल में जीट्यू में तो उसके रिकार्डिंग में ये वीडियो बना रहा हूँ ये वीडियो बहुत इंपोर्टन है और बहुत खास होने वाली है आपके लिए जो चिट्यू में पढ़ रहे है उनके लिए इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सबको रिक्वेस्ट करता हूँ कि अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लिस सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना मत बुलिए एन वन मोर थिंग कि जो मैंने एक टेलिग्राम ग्रूप बनाया है तो ऐसे कुछ इंफर्मेशन आती है तो मैं उसमें सेयर करता हूँ तो इक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाके वहाँ पे वह टेलिग्राम ग्रूप बीचो लिंक है वो मेरा ग्रूप भी आप जॉइन कर सकते हो तो whenever I will share the important information so you will get very easily ओके तो चलो शुरू करते हैं आज का हमारा ये वीडियो तो क्या है कि जैसे मैंने पहले बताया था कि intensive क्यू करनी चाहिए और जो compulsory subject है तो इसका एक circular आये देखिए आपको इस circular की link मैं नीचे description में डाल देता हूँ ये circular है कल आया है 20 में 2021 तो इसको पढ़के मैं बता हूँ कि क्या है और उसके आगे आपको क्या करना है so basically जो subject है उसका summer internship जो subject code है 3170001 ये हर एक degree branch के लिए compulsory subject है यहाँ पे लिखा of various branches of bachelor of engineering courses means ये particular engineering course में degree engineering में means undergraduate में जितने भी courses है architecture ले लो chemical ले लो whatever तो इन सबके लिए ये compulsory subject है भी तो as for the syllabus of this subject the student will have to undergo summer intensive for two weeks after the completion of six semester means six semester खतम होने के बाद आपको compulsory ये दो week की visit करनी है means intensive करनी है then उन्होंने लिखा है and submit a summer intensive report by end of it means आपकी दो week की intensive खतम होती है तो उसके बाद आपको वो report submit करना है college में for the successful of completion of this course student are required to undergo summer intensive as per the prescribed format and duration means उसने duration बताया गया वो करना है looking to the prevailing the situation of COVID-19 pandemic student may start their internship from 24th May means उन्होंने बताया के due to COVID आपको आप जो 6M में अभी exam नहीं हुई है तो वो लोग 24th May से कर सकते हैं intensive join दो week की and must complete it by 16th June 2021 means यह compulsory आपको 16th June के पहले आपको submit complete करनी है then what any details for summer internship sorry summer internship started before 24th May 2021 by few students will also be considered provide it is information two weeks duration means उनको भी जो भी provide गई जो provide किये information two weeks की कुछ बच्चों ने 24th से पहले भी complete year दिया है तो उनको भी उनकी internship भी consider की जाएगी so यहाँ पे दिया के for any details summer internship subject code 317-0001 please refer the syllabus link on GTV website तो जैसे मैंने आपको बताया था जो हमने analysis किया था syllabus का as well as उसके बाद मैंने एक internship पे वीडियो भी बनाया था कि internship आपको करनी पड़ेगी दो week की क्यूंकि जो last time तक था तो उसमें ऐसा था एक subject आथा था project 1 project 2 तो बच्चे क्या करते थे आजा आधा project आपको यहाँ पे करते थे 7 semester and remaining portion will complete on the 8 semester तो अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके base पे कि आप दो week की internship करोगे maybe कि आपका 8 semester है पुली project आएगा maybe क्यूंकि जैसे मैंने subject analysis किया है तो जो 8 semester के सारे subject हैं उन्होंने 7 semester में cover कर लिए और मुझे नहीं लगता कि सायद अभी 8 semester में आपको कोई subject देंगे पढ़ने के लिए so मेरा अनुमान है कि आपको 8 semester में 110% project आएगा और अभी आपको दो week की जो internship है वो complete करनी ही करनी है before this 16 June means 16 June के पहले आपको internship करनी है कोई भी company में और उसका report as well as the certificate जो syllabus में दिया गया हुए उस format में बना के आपको college को submit करना है so इस video में मैंने बताया है कि internship का जो नया circular है वो कैसा है और उसमें क्या करना है तो इसकी जानगारी उम्मित करता हूँ आपको पसंद आया होगा यह video तो वीडियो पर like कर देना और अगर आप share करना चाहो तो आपके brand के साथ share कर देना क्यूंकि उनको भी पता चल जाए कि intensive हमें 24th में से start करनी है तो इस उल्डियो में इतना ही थैंक्यू पर वाचिंग माई YouTube चैनल